हेलो एवरिवन स्वागत है आप सभी क्या हमारे यूटूब चैनल कॉंचेप्ट गूरू में फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम देखेंगे रिजनिंग का टाइप नमबर फाइफ हम जानते हैं कि कोडिंग डिकोडिंग को स्टाट कर रखे हैं और इसके पहले के चार व आवित होगा तो आई होब कि आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगने वाली है इसलिए वीडियो में सुरू से ले करके अंतक बने रहें और अपना प्यार सने देते रहें आज क्या जो फॉर्स्ट को यह सो कर रहा आपके स्किन पर देखिए क्वेस्ट क्या स्किन पर स आपको याद करना है तो आप मेरे डिस्क्रिप्सन बॉक्स चेक करके और यहा फिर मेरा प्लेलिस्ट चेक कर जिए जो निव रिजिनिंग प्लेलिस्ट के नाम से बना हुआ है और वहाँ पर आप इससे देख सकते हैं उसके बाद देखिए यह 7 था और यह 8 था प्लस 1 किया यह 9 था और यह 8 होगया माइनस 1 किया यह 6 था यह 7 था प्लस 1 किया यह 20 था 19 किया यादने माइनस 1 सबसे पहले किया किया यह सिरिज प्लस 1-1 प्लस 1-1 कर दिया जैसे यह किया एजटिज हमको वजिसे भी करना पड़ेगा तो डबलू के बाद हम जानते क्या आता है एक तो इस तरह से राइट एंसर क्या निकल करके आ जाता है एकस जेड यू डी और एस इसका राइट एंसर निकल करके आ जाता है तो आई होब कि आप इसे समझ गए होंगे और चलते हैं अब सेकंड कोश्चन पर अभी हमने रिजिनिंग के कोडिक डिकोडिंग के सारे पार्ट क को क्लियर नहीं कर रखा है सिर्फ चार क्लास हो चुकी है और यह पांचवा क्लास है जिसे हम टाइप नमबर थर्ड की बात कर रहे होते थे लेकिन यहां पर मैंने प्रिवीश एर कोश्चन लगए ताप ही आप यह एनलाइसिस कर पाएं कि आप क्वेस्चन को कैसे किस तरह लिखा है तो कॉलेज को कैसे लिखेंगे सबसे पहले इसका हम नमबरिंग कर देता है तो एस आता है 19 नमबर पे सी आता है थर्ड नमबर पे एच आता है इट नमबर पे ओ आता है 15 नमबर पे जबकि एल आता है मेरे पास 12 नमबर पे आता है कोई डाउट नहीं एफ मेरे प था और यहाँ 6 था यानि माइनस का 13 गेपिंग किया है तो यहाँ पर आठ था और यहाँ पर 21 था तो 8 ओर 13 का 26 यहाँ से तरह से मेरा गलत हो गया अब हमको next series check करना है तो यहाँ पर शीरी check करने के लिए हम यह लगते हैं मेरे पस क्या है एस सी एच डबल ओओ और यहाँ पर क्या लिखा है एफ पी यू डबलबी और वाई लिखा है ठीक है पर रेस आता है 19 नमबर पे S आता है मेरे पास 19 नमबर पे आता है और टोटल हम लेटर जानते हैं कि मेरे पास कितना लेटर होते हैं तो 26 होते हैं तो 26 में 19 को हम एड़ कर देंगे तो 9, 6, 15, 2, 1, 3, 35 हो जागे इस तरह से S को हम 35 भी लिख सकते हैं अब ध्यान दीजेगा मेरे पास टोटल 26 लेटर होते हैं और F मेरे पास कितना नमबर पे 6 लेटर पे होते है तो 26 और 6 कितना हो गया 32 हो गया यहां से 32 इसको लिख सकते हैं या फिर इसको पहले लिख लेते हैं C आता है तीन नमबर पे, तो 26 और 3 कितना हो गया आपके पास? 29 हो गया, H आता है 8 नमबर पे, 26 और 34 हो गया यहाँ पर, ओ आता है 15 नमबर पे, तो यहाँ पर चेक करेंगे, यहाँ हम देख रहे हैं, कि यहाँ पे 25, 29, 34 यह भी कोई सीरिज देने वाला नहीं है, तो इस तरह स मेरे पास last options जो बच जाते हैं, कि वो options से चेक करने के लिए, तो सबसे पहले यह देखते हैं, कि इसमें क्या पूछा है आपसे, कि बीच वाला लेटर कौन सा होगा, तो देखें, कॉलेज में बीच के लेटर आपके पास देखा जाए, तो L ही न मिलेगा, कोई डाउट नह तो हम जानते हैं कि कितने पर आता है, 15 नमर पे और B मेरे पास 2 नमर पे आता है, तो 2 को 26 और 2 हम 28 भी कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है, हम पिछली वीडियो में जीकर कर दी है, तो 15 से 28 आने के दोर में, हम प्लस 13 को एड़ करेंगे, कोई डाउट नहीं, अब उस तरह से ह इसमें प्लस 13 को एड़ करेंगे, तो मेरे पास क्या मिल जाएगा, 12 और 13 मिल जाएगा, 25 और 25 पे हम जानते हैं क्या मिलता है मेरे पास, Y मिलता है, तो इस तरह से राइट एंसर इसका क्या निकल के आता है, Y निकल के आता है, हम स्टार्टिंग में ये ध्यान नहीं दिये थ और इधर से four number को count कर लेंगे जो कि जैसे ये चलता है series उसी तरह से ये भी series आपका चलता है तो ठीक है I hope कि आप इसे समझ गया होंगे और हाँ फिर्णस अगर वीडियो अच्छी लग रही होगी तो प्लिज इसे like करें और अपने मित्रों के पास share करना ना भूले और जो लोग subscribe नहीं किया है प्लिज वो लोग subscribe कर ले पर तेक दिन class होती रहती है ठीक है friends बढ़ते हैं next question पर next question क्या display कर रहा है कि अगर को cmdct लिखा जाता है तो जोधा को कैसे लिखेंगे देखिए a मेरे पास कितने पे 1 पे k 11 पे b 2 पे a 1 पे और r 18 पे हम इसलिए ये बार बार सीरीज को repeat कर रहे हैं ताकि आपको ये वीडियो खतम होते होते याद हो जाए पुरी तरसे c आता है 3 नमर पे a माता है 3 नमर पे d याता है नमर पे c आता है 3 नमर पे 20 नमर पे आता है 1 से 3 जाने में प्लस 2 का हमने ब्रिधी करी है 11 से 13 प्लस 2 2 से 4 प्लस 2 1 से 3 प्लस 2 18 से 20 प्लस 2 किया है ठीक अब वो जानते हैं कि j मेरे पास 10 नमर पे 2 एड करेंगे तो मिल जाएगा क्या 12 और 12 पे क्या मिलेगा हमें l मिलेगा o आता है 15 नमर पे 15 में 2 एड करेंगे तो हमें मिल जाएगा 17 और q आता है मेरे पास 17 नमर पे आता है d मेरे पास 4 नमर पे 2 एड करेंगे तो क्या मिल जाएगा 6 मिल जाएगा और 6 पे क्या मिलेगा f मिलेगा ठीक, H आता है 8 नमबर पे 8 में 2 add करेंगे तो 10 और 10 पे क्या मिलेगा J मिलेगा A आता है 1 नमबर पे 2 add करेंगे तो 3, 3 पे क्या मिलेगा C मिलेगा इस तरह से right answer क्या निकल क्या जाता है L, Q, F, J और C आ जाता है ठीक है फैंट्स, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन पर आईए चेक करते हैं question number 4 में series क्या दे रखा है हम जानते हैं H मेरा 8 नमबर पे I मेरे पास 9 नमबर पे J मेरे पास 10 नमबर पे A मेरे पास 1 पे C मेरे पास 3 पे और K मेरे पास 11 पर आता है कोई डाउट निंग U मेरे पास 21 पे V मेरे पास 22 पे W 23 पे और यहाँ पे देखे तो N 14 पे जबकि P 16 पे और X W 23 X 24 पे ये आता है ठीक 8 से 21 किया 13 बिर्दी किया 9 से 22 किया 13 के बिर्दी किया 10 से 30 किया 13 के किया 1 से 14 13 का 3 से 16 14 सरी 13 का 11 और 13 जोड़ देंगे तो 24 यानि सब में क्या किया प्लस 13 के नियों ने बिर्दी किया है ठीक अब यहाँ से देखे A से मेरे पास 19 नमर पे 19, 3, 22 और 10, 32 टोटल आके मेरे पास 32 अब 32 को हम लिखें कैसे तो देखें दो भागों में तोड़ देंगे एक तो 26 हो ही गया और आपके पास क्या बचा 6 तो Z तक तो 26 हो गया F देखेंगे तो कितने नमर पे आ गया 6 नमर पे आ गया कोई जाउट नहीं हम जानते कि P मेरे पास 16 नमर पे 16, 3, 19, 10, 29 हो गया तो 15 नमर पे 15 और 13 कौन होता है 28 हो जाता है और 28 को हम 26 और पलस के 2 लिख सकते हैं कोई डाउट नहीं तो 26 तक तो Z हो गया 2 नमर पे कौन मिल गया मेरे पास B मिल गया उसी तरह से O 16 नमर पे और आगे चेक करें तो आपके जाए का 16 नहीं 15 नमर पे और इस तरह से जो O के लिए लिखा है ये तो हम भी सेम यहाँ पर भी हम भी लिख देंगे कोई डाउट नहीं ये खतम हो गया अब आपके पास बचा क्या N बचा N जानते है कितने नमर पे आता है N मेरे पास आता है 14 नमर पे इसका राइट अंसर निकल करके आ जाता है तो I hope कि आप इसे समझ गये होंगे और हाँ ये जो 26 और 2 28, 29, 32 हम कर रहे है न ये आप ये स्टार्टिंग से अगर पढ़ते आ रहे हैं तो आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा जो लोग नहीं देखें description box check करके वहाँ पर आप वीडियो को देख सकते हैं बारी बारी करके नियूरीजिनिंग प्लेलिस्ट के नाम से वीडियो बना हुआ है आप उसे जरूर देखें ठीक है पिंट्स अब बढ़ते हैं नेक्स कोशन पर आईए देखते हैं question number 5 को ठीक है क्या लिखें J E S U S को E Z N P N लिख दिया है तो J A C को Jack को कैसे लिखेगा जानते हैं कि J कितने पर आता है 10 पे और E कितने पर आता है 5 पे यानि minus 5 क्या कमी किया और यहाँ पर भी J है यानि minus का 5 कर देंगे तो plus 5 minus 5 ही कट कि क्या बना देगा 0 और Z के लिए आ जाएगा यानि कल सकते कि minus 5 था उसमें से minus 5 कर देंगे तो Z निकल करके आ जाएगा तो यहाँ से A था अब A को हम अगर minus करेंगे तो हम क्या पाएंगे मेरे पास B निकल करके आ जाएगा अब यह कैसे देखिए थोड़ा साम क्लियरली कर देते है मेरे पास A आता है एक नमर पे और टोटल लेटर होते है 26 26 और A को add कर दिये तो मेरे पास क्या मिल गए मेरे बरदर 27 मिल गया 27 में से 5 को minus करेंगे तो क्या मिल जाएगा मेरे पास 22 मिल जाएगा 22 पे कोन आता है भी आता है बिल्कुल आता है आगे जब बढ़ेंगे चलिए हम अच्छे से क्लियर करके ही बताते है C आता है मेरे पास 3 नमबर पे और 26 पहले से और 3 अभी से 29 हो गया सौरी इधर से अभी तो हमने चेक ही नहीं किया चलिए इधर से चेक करते है अब उसके बाद देखें एस के लिए तो एस 19 पह और यह आता है एन 14 पह आता है तो 19 14 यहाँ पर 19 और 14 माइनस 5 का यहाँ पर भी गैबिंग है चलि माइनस 5 का यू 21 नमबर पर पी 16 नमबर पर माइनस 5 मिल गया एस 19 पर एन 14 पर माइनस 5 हमें मिल गया यानि ओभर और सीरिज क्या मिल गया हमें माइनस माप किजिएगा माइनस 5 का हमें सीरिज मिल गया सी मेरे पास 3 नमबर पर तो 26 और 3 29 हो गया 29 में से 5 गया 29 में से 5 क्या, तो मेरे पस क्या मिला, 24 मिला, और 24 पे हम क्या जानते है, क्या मिलता है, X मिलता है, K मेरे पस 11 पे आता है, और 11 में से जब 5 को माइनस करेंगे, तो 6 पाएंगे, और 6 नमर पे कौन आता है, F आता है, तो यह लोजिक है इसका, इसे हमें ध्यान में हमेशा रखना होगा जो लोग नए हैं वो लोग मतलब अच्छे से इसे नोट्स बनाते चले और जो लोग पुराने उनके लिए प्रिबियस यह कोश्चन है आप उन्हें जरूर प्रैक्टिस करें पहले वीडियो को पाउस कर दें फिर आप बनाने का कोश्चिस करें दिन आप वीडियो प् कैसे लिखेंगे यह पूचा है तौक है बिल्कुल साही मही के बाद क्या आएगा यू आईगा आ बाद क्या आजाएगा I के बाद आता है J और N के बाद आता है O जबकि G के बाद आता है मेरे पास H तो इस तरह से नॉर्मल कोश्चन थे और आप ये सारे क्योस्टन जो हैं वो देख रहे होंगे कि जो मैंने क्लास स्टार्ट करिए बिल्कुल उसी के बेश्ट पर है तो पैटारन को follow करते हुए ही हमने क्लास को स्टार्ट करते हैं ठीक है तो इसलिए वीडियो में सुरू से लेकर के अन्तक भने रही है और वीडियो को बिना skip की हुए देखे और पसंद आने पर इसे like अवस्य करें अब बढ़ते next question पर next question क्या display कर रहा है कि M O T H E R को J R Q K B U लिखा जाता है तो principle को कैसे लिखेंगे देखिए इसमें अब क्या करेंगे जो हम later लिख रहे थे 3, 5, 9 यह जो later लिखे जाते हैं अब हम नहीं लिखेंगे M 13 आपके पास और J 10 नमबर पर यानी minus 3 का gaping किया तो P 16 पर minus 3 करेंगे तो 13 और 13 पर क्या मिल जाएगा हमे M मिल जाएगा कोई doubt नहीं O मेरे पास 15 नमबर पर R मेरे पास 18 नमबर यानी plus 3 किया R 18 पर 3 8 करेंगे तो 21 और 21 पर कौन आता है 21 पर आपका मिलेगा U मिल जाएगा कोई doubt नहीं दो later के लिए T मेरे पास 20 नमबर पर Q मेरे पास 17 नमबर पर प्लस 3 एड करेंगे तो 17 और 17 पर आपको क्या मिलेगा Q मिल जाता है 17 नमबर पर कोई doubt नहीं E मेरे पास 5 नमबर पर B मेरे पास 2 नमबर यानी minus का 2 किया तो A C मेरे पास आपके मिल जाएगा 3 नमबर पर देखे 5 से 2 गया minus 3 किया तो C से जब minus करेंगे मेरे पास तो क्या मिल जाएगा 0 और Z को हम 26 ना लिख करके 0 भी हम लिख सकते हैं कोई doubt नहीं तो इस तरह से यहाँ पर क्या आ जाएगा Z आ जाएगा ठीक अब आगे बात करेंगे R 18 पर U 21 ठीक तो यानी plus 3 किया तो I 9 नमबर पर 3 बिरदी करेंगे यानी minus 3 मिला फिर plus 3 मिला फिर minus 3 मिला फिर plus 3 मिला यानी minus 3 plus 3 यही सिरी चला रहा है दखिए यहां तक हमने क्या करिया है कि I 9 नमबर पे L 12 यानि प्लस का 3 किया है तो P 16 नमबर पे अगला काड़ी क्या होगा, माइनस होगा तो P 16 नमबर पे माइनस 3 करेंगे तो 13 और 13 पे क्या मिलेगा A में मिलेगा, कोई डाउट नी A मेरे पास एक नमबर पे 3 add करेंगे, तो 4 और 4 पे क्या मिलेगा D मिल जाएगा, मेरे पास कोई डाउट नी, प्लस किये अगला पर क्या करना है, माइनस करना है तो L 12 नमबर पे माइनस 3 करेंगे तो क्या मिल जाएगा, 9 मिल जाएगा और 9 पे क्या आता है मेरे पास I आता है ठीक तो इस तरह से right answer क्या निकल के आ जाता है यह निकल के आ जाता है तो I hope कि आप इसे समझ के होंगे और आइए अब अगले question पे हम बढ़ते हैं ठीक एपेंट्स आइए question number 8 को हम चेक करते हैं देखिए क्या लिखा है G, R, E, A, T great को J, O, E, J के लिख दिया है तो J बरा को कैसे लिखेंगे देखिए सबसे पहले G 7 नमर पे, J मेरे पास 10 नमर पे यानिक प्लस 3 का पर दिखिया J मेरे पास 26 पे और 26 में जब हम करेंगे प्लस 3 तो मिले क्या मेरे पास 29 और 29 को हम 26 और प्लस 3 लिख सकते हैं इसलिए इसके लिए हम C लिख सकते हैं कोई डाउट ने 26 तक तो होई गया 3 एट कर देंगे तो 29 बन जाएगा अब देखिए R मेरे पास 18 नमर पे जबकि O मेरे पास 15 नमर पे यह नि मैनस का 3 किया तो E मेरे पास 5 नमर पे 3 मैनस करेंगे तो 2 मिलेगा और 2 पे क्या मिलेगा मेरे भाई B मिल जाएगा कोई डाउट ने यह देखिए E को E adjectives लिख दिया है निए कोई changing नहीं है तो B को हम B लिख सकते हैं कोई changing ना की होगे चुकि जैसे यह करता है सेंग हमको कोई करना पड़ता है अब देखिए A मेरे पस कैसे करके J आएगा तो A को हम 27 लिख सकते हैं ना बिल्कु लिख सकते है 26 और 27 चुकि Z तक तक 26 होता है तो 27 और यह होगे आपके पस क्या हो गया I, J, J आपके पस आगया 10 नमबर पे ध्यान दीजिए कि यह 27 ना लिखेंगे हम एक भी छोड़ देंगे तो भी क्या हम आ जाएगा देखिए यह एक से 10 गए तो हम कर सकते हैं कि प्लस का 9 की यह तो इस तरह से R 18 पे 18 और 9 करेंगे तो 27 मिलेगा और 27 हम जानते हैं कैसे लिखेंगे तो 27 को लिखने के लिए हमें 26 और प्लस 1 की ज़रूरत पड़ेगी Z पे आ गया 26, 1 पे आ गया A तो इस तरह से यहां पर क्या हो जाएगा A हो जाएगा और जब last letter के बात करेंगे तो मेरे पास T था और यहां पर K था T मेरे पास 20 नंबर पे जबकि K मेरे पास 11 नंबर पे माइनस करेंगे तो 9 नंबर आ जाता है last letter तक क्या A और A में अब देखिए धान से A आपके पास आ गया 27 लिख सकते हैं कोई डाउट नहीं यहाँ पर हमने समझाया भी है 27 में से हमें माइनस कितना करना है 9 करना है तो बज़े कितना मेरे पास 18 नमबर बज़ेंगे और 18 पे कौन आता है R सहाब आते है इस तरह से राइट एंसर क्या निकल के आता है C, B, B, A और R इसका राइट एंसर आता है थोड़ा सा कट गया था देखिए यहाँ अध्यान से फिर से समझ लीजिए यह 20 नमबर पे यह 11 नमबर पे यानि माइनस 9 का कमी किया है अब A मेरे पास 27 लिख सकते हैं चुकि 26 और 1 मिला करके 27 बना सकते हैं बड़ा नमबर के लिए घटाने के लिए तो 27 मिशन हो गया तो 18 बच्चा 18 पे कौन मिल गया मेरे पास अर मिल गया अब बढ़ते हैं नेक्स कोस्चन पर आइए बढ़ते हैं यानी प्लस वन की है तो C के बद क्या ले लेंगे हम D ले लेंगे कोई डाउट नहीं R के बद R दखी R के जश्ट पहले क्यों आता है तो O से जश्ट पहले क्या आता है O के N आता है ठीक तो यहाँ पर क्या लेंगे हम N ले लेंगे कोई डाउट नहीं यहां से दो लेटर होगे अब E के बाद क्या आता है F आता है यनी प्लस 1 तो N के बाद क्या जाएगा A के बाद O आता है कोई डाउट नहीं यहां से H करेंगे तो A के जश्ट पहले कौन आता है Z तो T से जश्ट पहले कौन आता है मेरे पास S आता है कोई डाउट नहीं आगे देखें यहां D है तो D के जश्ट बाद मेरे पास कौन आता है E आता है तो यहाँ पर हम एक बिरिद A में जब आगे देखेंगे तो मेरे पास क्या मिल जाएगा? B मिल जाएगा T के जस्ट पहले S आता है याणि –1 किया तो I से जस्ट पहले कौन आता है? H आता है, ठीक? और यहाँ खिए, H के जस्ट बात कोन आता है? I आता है तो n के जश्ट बात, इन के बाद क्या आता है, हो आता है, तो इस तरह से right answer यह आपका निकल के आगया, अगर series के बात करें, तो यहाँ पर plus 1, minus 1 का series लगाया हुआ है, जिसे आप check भी कर सकते हैं, friends, अगले question पर हम बढ़ते हैं, friends, अगर video अच्छी लग रहे होगी, तो please इत्रों के पास series से करना ना भूले, देकि next question क्या बोला है, कि tom बराबर 48 लिखा हुआ है, यह 48 है, 48 लिखा हुआ है, तो hen को कैसे लिखा जाएगा, यह video में आप लोग comment करके, हमें बताईएगा, कि इसका right answer क्या होगा, ठीक है, जब नहीं होगा, तो इसके अगले video में हम और उमीद है कि आप सारे लोग जितने लोग video देखेंगे, वो video को please पहुँच करके पहले बनाने का कोशिस करेंगे, और यह question का answer आप लोग जरूर करेंगे, तो ठीक है friends, अगले कड़ी में फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए आप से मिलते हम लेते हैं जुदा, नमस्कार